दोस्तों ये है Melapik Cream. आज के वीडियो में हम इसी Melapik Cream के बारे में जानेंगे पूरी जानकारी, जैसे ये Melapik Cream में इंग्रेडिएंट क्या है, Melapik Cream का इंग्रेडिएंट कैसे काम करता है, Melapik Cream डॉक्टर कब और क्यों सजेस्ट करते हैं, Melapik Cream लगाने के फ़ायदे क्या क्या है और Melapik Cream लगाने पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, ये सब जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ मैं आपको बता दूं, मैं ऐसी कोई भी दवा आपको लेने की या लगाने की सलाह नहीं देता हूँ। मेरा मकसद, मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। ऐसी कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel, this is Aamir and you watching health care and medicine. दोस्तों Melapik Cream के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं इस Melapik Cream में मौजूद इंग्रेडिएंट के बारे में। दोस्तों इसमें तीन तरह की इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। पहला है हाइड्रोक्विनोन, दूसरा है ट्रेटिनोइन और तीसरा है मोमेटासोन। सबसे पहले बात करते हैं हाइड्रोक्विनोन के बारे में। हाइड्रोक्विनोन स्किन में मेलानिन के फॉर्मेशन को कम करने का काम करता है। मेलानिन हमारे स्किन में छुपा एक पिगमेंट होता है जिसकी वजह से हमारा स्किन गहरा होता है। मतलब जिनका स्किन में मेलानिन ज़्यादा है, जिनकी त्वचा में मेलानिन ज़्यादा है, उनका स्किन कलर सांवला या काला होता है और जिनके स्किन में मेलानिन का फॉर्मेशन कम हो रहा है उनके स्किन का कलर गोरा होता है। मतलब स्किन का कलर कैसा है, आपके स्किन का कलर कैसा है, ये आपके मेलानिन पिगमेंट पर डिपेंड करता है। और हाइड्रोक्विनोन यही मेलानिन के गठन को, मेलानिन के फॉर्मेशन को कम करने में मदद करता है, जिससे हमारे स्किन में निखार आता है, हमारे स्किन को ब्लीच करने का काम करता है। इसलिए हाइड्रोक्विनोन को स्किन लाइटनिंग एजेंट कहा जाता है। ये स्किन को ब्लीच करने का काम करता है और हाइपर पिगमेंटेशन को कम करता है, जिससे मेलाज्मा भी कहा जाता है। कई लोगों को आप देखे होंगे उनके स्किन पर छाई होती है या उनके स्किन पर गहरा पैच दिखाई देता है। ऐसी समस्याओं को हाइपर पिगमेंटेशन या मेलाज्मा कहा जाता है। दोस्तों हाइड्रोक्विनोन डार्क स्किन को गोरा करने में भी मदद करता है और स्किन का कलर निखारने में भी असरदार होता है, लेकिन इसे लंबे समय तक लगाया गया तो स्किन में इसका काफ़ी ज़्यादा बदलाव भी देखने को मिल सकता है, जो इसके साइड इफेक्ट होने का संकेत देता है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं ट्रेटिनोइन के बारे में। ट्रेटिनोइन के बारे में जानें तो ट्रेटिनोइन जो एक तरह का विटामिन ए होता है और ये एक्ने के ट्रीटमेंट के रूप में इस्तेमाल में लाया जाता है। ट्रेटिनोइन एक्ने और पिंपल्स को ठीक करता है और बढ़ती उम्र में बनने वाली झुर्रियों को भी कम करने में मदद करता है। ट्रेटिनोइन स्ट्रेच मार्क को भी कम करने में मदद करता है और हमारे स्किन में जो डार्क स्पॉट होते हैं उसे भी कई हद तक कम करने में मदद करता है। दोस्तों ट्रेटिनोइन एक ऐसा टॉपिकल सॉल्यूशन है जो हमारे स्किन के लगभग सभी तरह की समस्याओं में काफ़ी असरदार होता है। ये स्किन में होने वाली इचिंग को भी कम करता है, स्किन को गोरा करने में भी मदद करता है, स्किन में बढ़ने वाली झुर्रियों को भी कम करता है और स्किन में खिंचाव भी लाने में मदद करता है, स्किन को जमा रखने में भी मदद करता है ये ट्रेटिनोइन। दोस्तों अब आइए बात करते हैं Melapik Cream में मौजूद तीसरा इंग्रेडिएंट मोमेटासोन के बारे में। दोस्तों मोमेटासोन जो एक स्टेरॉइड क्लास की मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर एक्जिमा के इलाज के लिए डॉक्टर लगाने की सलाह देते हैं। एक्जिमा के इलाज के लिए कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस, जिसे चर्म रोग भी कहा जाता है, जो खुजली के साथ होता है और एक दूसरे में फैलने वाला ये स्किन रोग होता है। और इसके अलावा मोमेटासोन का इस्तेमाल सोराइसिस के इलाज के लिए भी डॉक्टर लगाने की सलाह देते हैं। सोराइसिस में स्किन में लाल चकत्ते होते हैं और सूखी पापड़ियों के साथ तेज़ खुजली होती है और स्किन रैशेस भी होता है। ऐसी समस्याओं में डॉक्टर Mometasone Cream लगाने की सलाह देते हैं। Mometasone Cream स्किन में होने वाली इचिंग को भी कम करता है, स्किन में होने वाली स्वेलिंग को भी कम करता है, स्किन की सूजन को कम करता है और साथ ही साथ इरिटेटेड स्किन के ट्रीटमेंट के लिए भी इसे लगाने की सलाह दी जाती है। जिनके स्किन में रैशेस हो गया है और जिनके स्किन में फंगल इन्फेक्शन जैसी समस्या है उन्हें भी डॉक्टर Mometasone Cream वाली दवा सजेस्ट करते हैं। Mometasone Cream बहुत सारे स्किन डिजीज़ में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है, जैसे एटोपिक डर्मेटाइटिस या सेबोरिक डर्मेटाइटिस, जो सोराइसिस के कैटेगरी में ही आता है। दोस्तों mometasone skin treatment are available on prescription only, मतलब ये डॉक्टर की पर्ची में ही इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको कोई डॉक्टर कहे तभी आप Mometasone Cream का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी क्रीम मार्केट में अवेलेबल है जिसमें सिर्फ मोमेटासोन होता है, जैसे मोमेट क्रीम। मोमेट क्रीम में सिर्फ मोमेटासोन होता है, जो स्किन के कई सारी बीमारियों में डॉक्टर लगाने की सलाह देते हैं। लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं Melapik Cream के बारे में, जो कई सारे लोग चेहरे पर लगाने वाली क्रीम समझकर इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल इसे चेहरे पर इस्तेमाल करने वाली क्रीम माना जा सकता है। कई सारे डॉक्टर इसे चेहरे पर लगाने की सलाह देते हैं, लेकिन सीमित समय के लिए। अगर आप लंबे समय तक ऐसी कोई क्रीम अपने फेस पर लगाते हैं तो इसका काफ़ी ज़्यादा आपको साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकता है। ये जो Melapik Cream है इसे शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Short term treatment of mild to moderate melasma, ऐसी समस्याओं में डॉक्टर इसे लगाने की सलाह देते हैं। दोस्तों ये जो Melapik Cream है ये स्कार को कम करता है, मार्क्स को, जो हमारे स्किन में दाग धब्बे होते हैं, जो हमारे स्किन में झाई होती है उसे कम करने में मदद करता है, ब्लेमिशेस को कम करता है, डार्क सर्कल को कम करने में मदद करता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि ये शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है, इसलिए कई बार डॉक्टर इसे एक महीना के लिए या दो महीना के लिए ही लगाने की सलाह देते हैं। टू मंथ से ज़्यादा या दो महीने से ज़्यादा अगर इसे लगाया जाए तो इसका हमारे स्किन पर काफ़ी ज़्यादा, इसे लगाने पर हमारे स्किन पर काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिल सकता है, जो इसके साइड इफ़ेक्ट होने का संकेत देता है। दोस्तों अगर हम बात करें Melapik Cream के साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इसे लगाने पर हमारे स्किन में एलर्जिक रिएक्शन दिखाई देना, एलर्जिक स्किन रैशेस दिखाई देना, इरिटेशन होना, हमारे स्किन में इचिंग होना, हमारे स्किन में सोर होना या हमारे स्किन में स्किन इन्फ्लेमेशन देखने को मिलना, स्किन में सूजन देखने को मिलना, स्किन में लालीपन होना, फेस के स्किन का पतला हो जाना या स्किन का सेंसिटिविटी होने जैसी समस्या हो सकती है। इसके अलावा स्किन में एक तरह का कंडीशन होता है एरिथेमा जैसी समस्या भी देखने को मिल सकता है। इसलिए ऐसी कोई भी क्रीम इस्तेमाल करने से पहले आप एक बार डॉक्टर्स की आप एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। ऐसी कोई भी क्रीम जिसमें हाइड्रोक्विनोन है, ट्रेटिनोइन है और साथ ही साथ मोमेटासोन है, तो मोमेटासोन जो एक तरह का कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्लास की मेडिसिन है, इसलिए इसे लगाने की सलाह नहीं दी जाती है। अपने से बिल्कुल भी इसे इस्तेमाल करने की सलाह नहीं दी जाती है। इसलिए इसे इस्तेमाल करने से पहले आपको एक बार सोच विचार करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप Melapik Cream का इस्तेमाल करते हैं और इस तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे रहा है तो तुरंत Melapik Cream लगाना बंद कर दें और अपने डॉक्टर के पास जाएं। तो दोस्तों ये तो था Melapik Cream के बारे में जानकारी। आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।